मैं आपके सामने कुछ शब्द बोलूंगा। मैं जो शब्द बोलूंगा उसके बाद आपको दो बार बोलना है, पूरी ताकत से बोलना है। आपको बोलना होगा आर नॉय आर नॉय। मैं जब बोलूंगा उसके बाद बोलना है और इसके अंदर आपका गुस्सा, आपका आक्रोश, आपके दिल की आवाज निकलनी चाहिए जो हिंदुस्तान के कोने कोने में पहुंचनी चाहिए। बोलेंगे।
70 मिनट का भाषण जिसमें झूठ, नफरत और समाज को बांटने की बातें परोसी जा रही थी और हमारे देश का गोदी मीडिया इस भाषण पर झूम रहा था। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारे देश के प्रधानमंत्री झूठ का प्रचार भी बिना पढ़कर नहीं कर पाते हैं। 7 फरवरी को कोलकाता के ब्रिगेड ग्राउंड में बीजेपी की रैली थी। 70 मिनट तक हमारे देश के प्रधानमंत्री स्क्रीन पर लिखा भाषण पढ़कर बंगाल की जनता को झूठ से गुमराह करते रहे और हमारे देश का मीडिया इस बात पर झूम रहा था, क्योंकि जब भी आंकड़ों पर बात करनी हो तो बीजेपी हमेशा पीछे भागती है। उस रैली में पूरा काम प्लानिंग से किया जा रहा था। यह मंच का सीन है। जब पीएम मंच पर आते हैं, जनता का अभिवादन करते हैं, धीरे-धीरे भाषण के लिए आगे बढ़ते हैं। यह जो सफेद रंग का बोर्ड देख रहे हैं, यह है टेलीप्रॉम्प्टर, यानी इस पर वह सब कुछ लिखा है जो प्रधानमंत्री को बोलना है। मंच से जनता के बीच काफी दूरी होती है। अब प्रधानमंत्री मोदी जी को भाषण देते हुए देखिए, जनता के सामने नहीं देखते हैं, एक बार लेफ्ट तो एक बार राइट, लेफ्ट राइट, यानी एक लाइन लेफ्ट साइड से पढ़कर और दूसरी लाइन राइट साइड से पढ़कर, टेलीप्रॉम्प्टर से पढ़कर बोल रहे हैं। यानी 70 मिनट का वह भाषण जिसमें सिर्फ और सिर्फ नफरत और सिर्फ नफरत परोसी हो, उसको भी पढ़कर बोलना वाकई में एक अद्भुत कला है। जिस बंगाल ने देश को महान स्वतंत्रता सेनानी दिए, महान नेता दिए, स्वर्गीय प्रणब मुखर्जी जैसे विद्वान राष्ट्रपति दिए, उसी बंगाल की धरती पर झूठ और नफरत को परोस रहे थे हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। बंगाल में बीजेपी चुनाव को पूरी तरह सांप्रदायिक बनाने पर तुली है। ना विकास पर कोई चर्चा है, ना कोई रोड मैप है। आज देश का अन्नदाता किसान सड़क पर है, संसद का सत्र चल रहा है, बेरोजगारी दर बढ़ती जा रही है और शिक्षा पर सरकार का बजट घटता जा रहा है। जरा सोचिए, आने वाली हमारी देश की पीढ़ियों को नफरत की आग में बांटा जा रहा है। क्या इसी समाज की कल्पना की थी हमारे देश के निर्माताओं ने? बीजेपी और उनके प्रधानमंत्री की करनी और कथनी बिल्कुल अलग है और वे दोहरी चल चरित्र का पालन करते हैं। जहां एक तरफ प्रधानमंत्री खुद महात्मा गांधी के विचारों पर चलने का प्रचार करते हैं, वहीं अपनी ही पार्टी के नेताओं द्वारा गोडसे को महान कहने पर उसका समर्थन भी करते हैं। इसलिए तथ्यों को समझें, जागरूक बने, क्योंकि सरकार और मीडिया मिलकर समाज को तोड़ने का, नफरत में झोंकने का काम कर रहा है। धन्यवाद। जय हिंद।